नमस्कार साथियों, Zameen यूट्यूब चैनल पर मैं राकेश एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आजकल खेती में रसायनों के बढ़ते प्रयोग और इससे होने वाले दुष्परिणाम के कारण लोग रासायनिक खेती से मुंह मोड़ रहे हैं और आजकल उनको जैविक उत्पाद है उनकी ज़रूरत महसूस होने लगी है। और इसी जैविक उत्पाद की चाह ने एक Kitchan_Garden का जो कंसेप्ट है, जो gardening का कंसेप्ट है, उसको जन्म दिया है एक अलग प्रारूप में, क्योंकि हर जगह जैविक उत्पाद अवेलेबल नहीं होते या जहां होते हैं वो काफ़ी महंगे हैं। खुले क्षेत्र में जो लोग रहते हैं, जिनके पास जगह पर्याप्त है, वो तो अपने घरेलू जो प्रयोग के लायक सब्जियां हैं या जो दूसरे जो फसलें हैं उनको अपने घर पर ही उनका उत्पादन कर रहे हैं। लेकिन जो कंजस्टेड एरियाज में जो साथी रहते हैं या जो शहरों में साथी रहते हैं, उनके पास जगह पर्याप्त नहीं हो पाती, वो ऐसा कर पाने में असमर्थता महसूस कर रहे हैं। या कुछ साथी ऐसे मिले जिनकी ये शिकायत थी कि हमारे पास जगह तो है लेकिन उसमें हमेशा छाया होती है, उसमें धूप नहीं आ पाती, तो हम जो है अपनी जो सब्जियां हैं, जो अपने Kitchan_Garden है, उसको अच्छी प्रकार से मेंटेन नहीं कर पाते। तो उनकी जो शिकायत है, उनकी जो समस्या है, वो वास्तव में जायज़ है कि जो हर एक जो कृषि उत्पाद है उसको धूप चाहिए होती है और जहाँ धूप नहीं होती वहाँ हम जो है gardening नहीं कर पाते। तो आज मैं ऐसी कुछ जो है सब्जियां लेकर आया हूं जिनको हम छाया में भी पैदा कर सकते हैं और अच्छा उत्पादन ले सकते हैं और ये जो है हमारे घरेलू उपयोग के लिए पर्याप्त हो सकती हैं। ये छाया हमारे किसी टीन shed की हो सकती है, हमारी balconey की हो सकती है या, या हमारे गार्डन में किसी पेड़ के नीचे ऐसी जगह हो सकती है जहां हम इन सब्जियों का उत्पादन करके और अपने घरेलू उपयोग में जो है काम में ले सकते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं जो हमारे जो खेतों में एक खरपतवार के तौर पर उगती है और बहुत ही पौष्टिक एक सर्दियों में जो होती है और अनीमिया और जो खून की कमी है उनके लिए तो ये वरदान स्वरूप है, एक तरह अमृत है, क्योंकि इसमें आयरन बहुत पर्याप्त मात्रा में होता है, जो बथुआ के नाम से जान, जाना जाता है, बथुआ या हरा के नाम से इसे जानते हैं। और इसको आप छाया में उगा सकते हैं, बहुत आसानी से उगाएगा और हम अच्छी फसल लेकर इसको अपने घर के उपयोग में इसकी भाजी बना सकते हैं, सब्जी बना सकते हैं या दाल में डाल सकते हैं। इसके काफ़ी सारे प्रयोग हैं। दूसरे नंबर पर चौलाई है। चौलाई भी हमारे खेतों में खरपतवार के रूप में उगती है और ये एक नेचुरली ही जो है जैविक खरपतवार है, क्योंकि ये है जहाँ रसायनों का प्रयोग होने लग जाता है वहाँ धीरे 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 खत्म हो जाती है। तो चौलाई को आप छाया में अपने घर पर आसानी से उगा सकते हैं और काफ़ी पौष्टिक सब्जी है और काफ़ी स्वादिष्ट एक इसकी सब्जी तैयार, भुर्जी तैयार होती है। इसके बाद जो हमारी अगली है वो है साटी। साटी भी गर्मियों में आसानी से उग जाती है और बिना किसी खाद के, बिना मेहनत के एक बार उगने के बाद इसको सिर्फ पानी देना होता है, अपने आप ये बढ़ती चली जाती है।
और प्रोटीन की इसमें प्रचुर मात्रा है, इसमें जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं वो काफ़ी मात्रा में है, बहुत ही पौष्टिक सब्जी है। और ये ऐसी एक ऐसी सब्जी है, ऐसी भुज्जी है जो पौष्टिक होने के साथ साथ स्वादिष्ट भी है। अगर आपने एक पर साटी का रायता खा लिया तो आप दूसरे स्वाद भूल जाएंगे। साटी का रायता, भाजी या किसी अन्य सब्जी में भी अगर हम डाल देते हैं तो वो उसका स्वाद जो है अलग हो जाता है। तो साटी को भी हम छाया में आराम से उगा सकते हैं और सिर्फ इसको उगाने के लिए इसका बीज डालना होगा और पानी देते रहें, बाकी आपको कोई मेहनत नहीं करनी और ये आराम से ग्रो करेगी और हमें बहुत जल्दी बार बार तोड़ने के बाद फूट कर बढ़ती ये रहती है और सब जो इसकी भाजी, इसकी जो सब्जी मिलती रहेगी। इसके बाद धनिया है। धनिया भी खुशबू के लिए लगभग हर एक सब्जी में प्रयोग किया जाता है और ये जो है लीवर के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, ठंडी इसकी तासीर मानी जाती है। तो धनिए को भी हम छाया में उगा सकते हैं। इसको छोटे छोटे डब्बों में लगाकर बालकोनी में रख सकते हैं, जहाँ अच्छी प्रकार से रोशनी आ रही हो वहाँ धनिए को उगाया जा सकता है और ये अच्छा ग्रो करेगा। इसकी जो भिन्नी खुशबू है वो हमारे घर को भी पूरा भर देगी। इसको उगाने के बाद सिर्फ आपको पानी देना है, थोड़ा बहुत अगर आपके पास जैविक खाद है तो वो डाल सकते हैं और ये आसानी से ग्रो करेगा और रोज़ आपको ताज़ा धनिया मिलता रहेगा। हल्दी है जो है लगभग हर एक सब्जी में प्रयोग होती है और ये सब्जी का स्वाद बढ़ाने के लिए और उसकी पोषकता बढ़ाने के लिए उपयोग में की जाती है। हल्दी के गुणों से तो आजकल लगभग सभी वाकिफ हैं और इसका प्रयोग भी कर रहे हैं, प्रचार प्रसार भी काफ़ी हो रहा है। तो हल्दी को भी आप छाया में उगा सकते हैं। ऐसी जगह जहाँ पर्याप्त जो है रोशनी आ रही हो, धूप की कोई ज़रूरत नहीं होती है। और ये इसके पत्तों से का भी प्रयोग होता है और इसकी जो गांठ होती है वो भी सब्जी के लिए प्रयोग होती है। जो अगली जो हमारी सब्जी है वो सूरन है। सूरन या जिम्मी कंद, ये भी काफ़ी पौष्टिक सब्जी है, जिम्मी कंद है। इसका कंद प्रयोग में लाया जाता है और इसको छाया में उगा सकते हैं और ये आसानी से ग्रो कर जाती है। आपको थोड़ी बहुत खाद वगैरह देनी होगी। इसके बाद शिमला मिर्च है। शिमला मिर्च और मिर्च में थोड़ा सा डिफरेंस ये होता है कि शिमला मिर्च और मिर्च दोनों ही छाया में ग्रो कर सकती हैं, लेकिन जो मिर्च है, नॉर्मल मिर्च है, उस पर छाया में ग्रो करेगा पौधा, फलेगा फूलेगा बढ़ेगा, लेकिन फल नहीं आएंगे मिर्च में। और शिमला मिर्च जो है वो छाया में भी उसमें फल आ सकते हैं। तो शिमला मिर्च को भी हम किसी गमले में लगाकर अपनी बालकोनी में या जहाँ भी हमारे Kitchan_Garden में किसी पेड़ के नीचे या किसी shed के नीचे इसका प्रयोग कर सकते हैं। पुदीना है, पुदीना जो है वो ठंडी तासीर होती है इसकी और शिकंजी वगैरह बनाने के लिए और काफ़ी जो है सब्जियों में भी इसका जो सुगंध के लिए प्रयोग किया जाता है। इस पुदीना की चटनी भी बनाई जाती है। तो पुदीना को भी आप गमले में लगाकर या अपने Kitchan_Garden में लगाकर छाया में भी इसको उगा सकते हैं और आपको ताज़ा पुदीना मिलता रहेगा। टमाटर को भी हम छाया में उगा सकते हैं, बस थोड़ी बहुत देखभाल करनी होगी। इसमें थोड़ा सा कीटों का जो प्रकोप है वो ज़्यादा होता है, तो इसको भी हम छाया में उगा सकते हैं। इसमें समस्या एक होगी कि छाया में पौधा फलेगा फूलेगा ग्रो भी करेगा, लेकिन फल है वो पकेंगे नहीं। तो पकाने के लिए फल को तोड़कर दो तीन दिन तक हम रख देंगे तो वो आसानी से फल पक जाएंगे। और हमें दो तीन दिन बाद, जैसे प्लांट करके हमें तीन दिन बाद वो फल चाहिए जो पक चुका है, तो उसको आज तोड़ कर रख देंगे, वो दो तीन दिन बाद पककर हमें तैयार मिलेगा और हम उसका अपना प्रयोग कर सकते हैं। इसके बाद सर्दियों में एक जो है सरसों काफ़ी पौष्टिक सब्जी है, सरसों की भाजी बनाई जाती है, सरसों का साग बनाया जाता है जो पंजाब में तो खासकर काफ़ी प्रचलित होता है। तो सरसों को भी हम छाया में उगा सकते हैं और इसको ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत नहीं होती है, बीज डाल देना है और उसके बाद पानी दे, देने रहता है तो ये उग जाती है और इसका जो साग हमें इसका जो है वो मिलता रहता है। तो सरसों को भी हम छाया में उगा सकते हैं और इसका साग जो है वो काफ़ी पौष्टिक और काफ़ी टेस्टी होता है। हरा प्याज है, हरा प्याज भी हम छाया में उगा सकते हैं। हरा प्याज उगाने के लिए जो है छोटी-छोटी जो प्याज की गांठें बच जाती हैं वो ले आएँ या हमारे मार्केट से ले आएँ या हमारे घर में जो प्याज है जिसका छटने के बाद बच जाती है, जो, जो हम उपयोग नहीं कर पाते, जिनको फेंक देते हैं, उनको लाकर हमें मिट्टी में दबा देना है और पानी दे देना है। थोड़े दिन बाद वो, वो फूल कर उसमें पत्ते आ जाएंगे जिनको आल कहते हैं। आल के रूप में सब्जी में, भाजी में या प्रयोग की जाती है। हरा प्याज भी हम छाया में उगा सकते हैं। इसके बाद कुछ ऐसी सब्जियां हैं जिनमें दो तीन घंटे की धूप चाहिए होती है, तो या तो हमारे पास ऐसी जगह हो जहां दो तीन घंटे धूप आ रही हो वहां पे उगा सकते हैं, या हम कुछ रिफ्लेक्टर लगा सकते हैं। जैसे कई बार दीवार से धूप गुजर जाती है तो वहाँ रिफ्लेक्टर कोई मिरर, दर्पण या कोई इस प्रकार से लगा सकते हैं और वो दूसरी साइड में धूप को रिफ्लेक्ट कर दे, वहाँ उनको उगा सकते हैं। जैसे मटर है, मटर को हम छाया में उगा सकते हैं, लेकिन इसको जो है फलने के लिए दो तीन घंटे की धूप चाहिए होती है, तो इसको ऐसी जगह लगा दें जहाँ दो तीन घंटे या तो धूप आती हो या रिफ्लेक्टर से उस पर हम रोशनी डाल सकते हो। फिर उसको गमले में अगर हम लगा रहे हैं तो उसको थोड़ा बहुत धूप दिखानी होती है और हमें ताज़ा मटर की फली मिल जाएंगी। उसके बाद मूली है, मूली भी एक बहुत ही पौष्टिक और बहुत ही बढ़िया जो है सब्जी है। इसके कंद के रूप में वैसे भी खाते हैं और इसकी सब्जी में प्रयोग होती है, भाजी भी, भी बनती है, इसका कंद भी प्रयोग होता है, इसके पत्तों को भी हम प्रयोग में लेते हैं। तो मूली को भी हम लगा दें, गमलों में भी लगा सकते हैं या गार्डन में मिट्टी में भी लगा सकते हैं और इसको दो तीन घंटे की धूप की ज़रूरत होती है। अरबी है, अरबी का भी जो कंद की बहुत ही पौष्टिक और टेस्टी सब्जी बनती है, तो अरबी को भी हम ऐसी जगह लगा सकते हैं जहाँ एक से दो घंटे धूप आती हो। इसको लगाना है, पानी देना है और थोड़ा बहुत इसकी देखभाल करनी होती है। इसके बाद चकुंदर है, चकुंदर भी एक जो है बहुत ही पौष्टिक सब्जी है और काफ़ी जो है इसमें पोषक तत्व पाए जाते हैं और इसको सलाद के रूप में, सब्जी के रूप में सब तरह से प्रयोग किया जाता है। तो चकुंदर को भी हम लगा सकते हैं, ऐसी जगह लगा सकते हैं जहां एक से दो घंटे धूप आती हो और हम अच्छी फसल ले सकते हैं। तो ये कुछ जो है ऐसी सब्जियां थी जिन्हें हम छाया में भी उगा सकते हैं या कुछ अरेंजमेंट करके थोड़ी धूप करके जो है इनकी पैदावार ली जा सकती है और हमें घर के लिए जो है ताज़ा जैविक जो है उत्पाद हमें मिल पाएंगे। इनके लिए बस थोड़ा ध्यान ये रखना है कि बिल्कुल अंधेरा ना हो, थोड़ा सा उजाला, जैसे खिड़की से उजाला आ रहा है, ये खिड़की है यहाँ पे हमने लगा दिया तो यहाँ उजाला आ रहा है, उसी में ये काफ़ी ग्रो कर जाएंगी और हमें अच्छी फसल मिल जाएगी। उम्मीद करता हूँ जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल अगर अभी अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। धन्यवाद।